तो जो नए ट्राफिक रूल्स आये हैं उसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूँ कि चालान को लेकर जो है बड़ी ख़बर सामने आ रही है अगर आप भी स्कूटर मोटर साइकल एक्टीवा पर अपने बच्चे के साथ घूमने जाते हो तो आपका चालान भी कट सकता है ऐसे में आपके लिए एक चेतावनी है आपको अब बेहत साथान रहने की यहाँ पर जरूरत है दोस्तों आपकी जरा से भी लापड़वाही आपको बहुत यहाँ पर भाड़ी पड़ सकती है क्योंकि अगर आपको स्कूटर, एक्टिवा, मोटर साइकल पर सवार होकर अपने बच्चे और अपने पतनी को लेकर कहीं जाना है ठीक है और आपका जो बच्चा है उसका उम्र जो है चार साल से जादा है तो आपका जो है यहाँ पर चालान कर सकता है मैं आपको बता दो कि नए मोटर वैकल एक्ट के अनुसार स्कूटर, एक्टिवा, मोटर साइकल पर चार साल से अधिक उम्र के बच्चे को तीसरी सवारी के तोड़ पर जो है गिना जाएगा नए मोटर वाहन अधनियम की धारा 194.1 एक अनुसार आपको आपका इस नियम के उलंगन करने पर एक हजार रुपे का चलान जो है यहाँ पर कर सकता है इसके अलावा मोटर वाहन अधनियम की धारा 185 के अनुसार अगर आप कार में सराप पिते हुए पकड़ जाते हैं तो ऐसा करने पर आपको पहली बार 10,000 रुपे या 6 महीने का जेल हो सकता है और फिर दोबारा ऐसा गलती करते हुए पकड़ जाने पर दो साल के जेल की सजाए और 15,000 रुपे का जो है जिर्माना हो सकता है नए रूल आये हैं उसको थोड़ा हम लोग यहाँ पर विस्तार से जो है यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं तो यह कुछ नियम है जैसे की सामान ने जो नियम है वो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताना चाहूंगा सामान ने कोई उलंगन करते हो तो पहले 100 रुपे लिए जाता था 500 रुपे लिए जाते हैं और सरक विन में उलंगन के नियम पर पहले 100 रुपे लिए जाते थे अब 500 रुपे चलान है यातायात अधिकारियों के आदिसों की अभेलना करने पर पहले 500 रुपे था चलान अब 2000 रुपे है बिना लाइसंस के वहनों का अनागरित उपयोग करना पहले इसमें 1000 रुपे लगता था 5000 रुपे यहां पर आपको चलान लगता है बिना driving license के वहाँ चलाना जो है अगर ऐसा होता है तो 500 रुपे लगते थे पहले चलान पहले अब इसका 5000 रुपे जो है यहाँ पर चलान लगता है यूग नहीं होने के बावजूद driving करना उसका 500 रुपे चार्ज था पहले अब 10,000 रुपे चलान लगता है समान से अधिक वाहन पर जो है पहले कुछ नहीं लगता था अब 5000 रुपे जो है यहाँ पर लगता है अधिक गती होने पर अगर यहाँ पर पहले जो चलान लगता था वो 400 रुपे था अब जो है यहाँ पर आपको 400 रुपे लगते हैं अधिक गती होने पर माफ कीजी, फिर से मैं बताना चाहूंगा, पहले 400 रुपे लगते थे, अब आपको यहाँ पर 1,000 रुपे लगते हैं, खतरनाक ड्राइविंग होने पर जो है, आपका पहले चलान करता था, 1000 रुपे, अब जो है, 5000 रुपे तक चलान आपको करता है, इस अग्रेगेटर, लाइसेंस अर्स्थों का उलंगन, पहले कुछ नहीं लगता था, अब जो है, 5000 रुपे तक का आपको यहाँ पर चलान करता है, ओवर लोडिंग होने पर पहले, 2000 रुपे और प्रती अतरिक तरन पर 2000 रुपे यहाँ पर लगता है, नहीं चलान में, यात्र होने पर पहले 100 रुपे लगता था, 2000 रुपे अर्प यहां ओ्वजर लगता है, अब होनों पर ओवर लोडिंग होने पर पहले 100 रुपे लगता था, अब हापको 4000 रुपे और 3 रोप्र में के लिए लिकेंस का जो है, आयोग्य म Representatives नहीं लगाने पर पहले 100 रुपे लगता अब आपको जो है एक हजार रुपे और तीन महीने के लिए लाइसेंस की अयोगता यहाँ पर चलान के रूट में काटी जाती है इसके बाद एमर्जन्सी वहानों के लिए रास्ता उपलवद नहीं कराने पर पहले कुछ नहीं लगता था अब एक हजार रुपे लगता है तीन साल के कैद के साथ 25,000 रुपे यहां पर और तीसरा जो है कि सोडी पर भेजे जेजे अधिनियम के तहट मुगदमा चलाए जाएगा चौता वहान का रजिस्टियेशन रद कर दिया जाएगा उसके बाद दस्तावेजो को लगाने के लिए यातायात अधिकारियो का पावर पहले कुछ नहीं था अब ड्राइविंग लेसंस का निलंबन तक हो सकता है उसके बाद यातायात अधिकारियों को लागू करने से होने वाले अपराद कुछ नहीं था पहले आप सम्मंदित section के तहद दो बार जुर्बाना तो यह आपका नया नियम है traffic rule है नया तो अगर आप गाड़ी वगर चलाते हो तो यह नियम जो मैंने आपको बताया इसको आप जिरूर अपने माइन में रखें यह आपको help करेगा धन्यवाद